पहले तो हमास की हालत और भी ज्यादर खराब है हिजबुल्ला भी तबाही कड़र यहां पर इसे सता रहा है और ऐसा इसी लिए हुआ क्योंकि फिलिस्तीन के सबसे बड़े समर्थक देश नहीं अब हमास के सबसे कड़र दुश्मन से हाथ मिला लिया है अब पूरी दुनिया पूछ रही है क्या हमधर्दी दिखावा कर यह दिखाकर हमास के ही खरीवी ने उसकी पीट में चुरा भूंदिया एफ ग्राइब एफ चाले तुरण थम फ्राइब प्राइब एफ चाले बार काले को टुढरे रहिंग एफ जहिस थुराइब प्राइब प्राइब श्राइब एफ वाहज वाहन Yes इसराइल ने कह दिया है कि हमास का खात्मा तेह नेतनी याहू ने कह दिया है कि हिस्बल्ला की तबाही तेह अमेरिका और इसराइल दोनों कह रहे हैं कि हूथी भी मारा जाएगा ये धंकी कोनी से दी जा रही बंबारी से दी जा रही मिजाइल के हमलों से दी जा रही है लेकिन हमास को खत्म करने की सबसे बड़ी सुबारी तो उसके सबसे बड़ी हमायती ने ही दी काज़ा की तबाहिक स्क्रिप्ट अब मेडिन तुर्की हुचकी है इसलिए कहा जा रहा है कि हमास से सबसे बड़ी गद्दारी तुर्की ने की है कल तक हमास का पैन नंबर उन उसकी हमायत करने वाला उसकी हांमे हां मिलाने वाले अरद्वान ने हमास की पीट में जैसे चुचा फूंक दिया है हर दिन, हर घंटे, हर मिनिल, हर सेकन्ड, हर मुश्किल घड़ी में फिलिस्तीन के साथ खड़े रहने का बादा करने वाले अर्दुआन इसराइल से दोस्ती का हाथ मिला लिया है इस दोस्ती का मतलब है हमास की मौत और इसमें अर्दुआन की मनजूरी शामिल है अब तुर्की को इसी नजरों से देखा जा रहा है, जिसमें धोका है, जिसमें गद्दारी है, जिसमें हानियां की मौत भी छिपे हुई है काज़ा में बंबारी शुरू होने के बाद से तुर्की और इस्राइल के बीच व्यापा 34.8 प्रतीशा तक बढ़ गया है, इस्राइल को तुर्की का निर्याद नवंबर 319.5 मिलिन डॉलर से बढ़ कर दिसम्बर में 430.6 मिलिन डॉलर हो गया है, जानि एक तरफ जुद चल रहा है और दूसरी दरफ तुर्की कारोबार कर रहा है, मतलब ये कि युद्ध होने के बाद से तुर्की और इस्राइल के बीच व्यापार बढ़ गया है, जब गासा में घुन खराबा जारी है, तब तुर्की ने इस्राइल को एक्सपोर्ट का सबसे बड़ा डेस्टिने कीमत अपनी एक्सपोर्ट वाली डील से मिटा दी है, यही वजा है कि तुर्की और आसपास के पूरे पश्चमेश्या के लोग अर्दुवान से सवाल कर रहे हैं, इस वक्त इस्राइल की सेनक वर्दी भी तुर्की में बन रही है, इस वक्त इस्राइल जिन जूतर से गाज हो रहे हैं, यह दुनिया जानती है कि गाजा में अटैक के बाद सबसे पहले अर्दुवान ने इस्राइल की निंदा की थी, अर्दुवान ने तो नेतन याहु की दुलना हिटलर तक से कर डाली थी, अर्दुवान ने हर समय फिलिस्तीन के लोगों के साथ खड़े होने का बादा किया था, लेकिन अब इस सच्चाई से परदा उठ चुका है, पूरी दुनिया को पता चल चुका है कि भले ही तुर्की के राष्टपती तैया परदुवान फिलिस्तीनियों के साथ खड़े होने का धिंदोरा पीट रहे हैं, लेकिन असल में तो वो नेतन याहु के साथ मिलकर बहुत खामोशी से अपना कारोबार चमका रहे हैं, गाजा हर दिन मर रहा है, वहां के लोगों को युद्ध की बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ रही हर बड़ते दिन के साथ गाजा में इसराइल की फोर्स का आपरेशन पेस होता जा रहा है, तो दूसरी त चैना के डिस्ट्रॉयर डायमंड ने हुथी के 21 ड्रोन और मिजाइल को मार गिराया है, डायमंड के हमले से हुथी वे द्रोहियों को बहुत बड़ा जटका लगा है, इस हमले में 18 ड्रोन, दो एंटी शिप क्रूज मिजाइल और एक एंटी शिप बलिस्टिक मिजाइल को लॉंच होने के बाद ही गिरा दिया गया। पलिस्टिक मिजाईल से भी इसराइल के दक्षणी इलाके पर अटैक कर रहे हैं। साथ में इसराइल और अमेरिका को लगातार धंकिया दे रहे हैं। हुथी विद्रोहियों के टागेट दो हैं। पहला है इसराइल और दूसरा है अमेरिका। हुथी विद्रोहियों ने इसराइल के शिप को टार्गिट करना शुरू कर दिया है वो अमेरिका को भी अपना दुश्मन नमबर दू मानता है गाजा में चल रही जंग के बाद दुनिया में कारोबार के लिहाज से हालात कितने गंभीर हो चुके हैं इसका खत्रा सब महसूस करने लगें इसराइल ने दुनिया के प्रेशर के सामने जुकने से मना कर दिया है लहाजा अब हुथी विद्रोही जिनकी एरान से बेहुद करीबी है उन्होंने इसराइल के शिप को टागिट करने का पैसला किया है वो जानते हैं कि उनके करीब से गुजरते शिपिंग लेन दुनिया की लाइप लाइप लाइन है और यहां पर हमला करने का मतलब इसराइल के गले पर हमला करने जैसा है है लूाइव ईयान कि एकिड़ा उनन भर्या यारियं ठकाथ सम्नेद का इस भाइप लाइप लाइप fak追 बढ़ान अभाव लाइब इस cả लाइप लाइब वाइप लाइप लाइप ले incubus ले दा फाम लाइप लाइप लेप, इस् Math लाइब अब यमन के हुथीवे द्रोही ओने इसराइल और उससे जुड़े जहाजों पर हमले तेज कर दिये हैं यानि अदन की खाड़ी में और लाल सागर में अब कारगो जहाज के दो दुश्मन तयार हैं यमन के हुथिवे द्रोही जो गाजा पर इसराइल की बंबारी रुकवाने के लिए इसराइल के जहाजों या उसके लिए माल ले जा रहे कारगो शिप को टागट कर रहे हैं यह दोनों अदन की खाड़ी और लाल सागर में जहाजों को टागट कर रहे हैं यहीं से एशिया की तरफ से यूरप को रास्ता जाता है दुनिया की सबसे एहंग शिपिंग लेन मिस्की स्वेज कैनाल से गुजरती है अगर इस शिपिंग लेन की तरफ लाल सागर से होता हुआ जा रहा रास्ता ब्लॉक हो जाता है तो यह रास्ता 6000 किलोमेटर लंबा हो जाएगा क्याँऌकि तब समुद्री जहाजों को अफरीका का चक्कर लगाकर यूरप पहुंचना होगा अगर इसराईल जाना हैं तो रास्ता 10,000 किलोमेटर तक ज्यादा हो जाएगा तीन से पांच दिन का सफर और लंबा हो जाएगा ज्यादा फासला यानि ज्यादा लागत ज्यादा वक्त और कारोबार पूरी तरह चौपण यही है यमन के हुथिवे द्रोहियों का टागट क्योंकि वो गाजा में बंबारी का बदला इस्राइल के जहाजों को बना करना चाहते हैं और ऐसा उन्होंने करना भी शुरू कर दिया है यमन के हुथिवे द्रोहियों ने 15 देशों को ललका रहा है यानि हुथिवे द्रोहियों ने 15 देशों से यगध लड़ने की तैयारी कर ली है